नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। जैसा कि हमने आपको एक वीडियो दिया था, उसमें हमने बताया था कि यूजीसी अपने बड़े बदलाव करना चाहती है। नए सेशन के लिए कई सारे बदलाव किए जा सकते हैं। तो इस संबंध में यूजीसी नई गाइडलाइन अपनी जारी कर दी, जो कि फाइनल गाइडलाइन है। जैसा कि आपको पहले बताया गया था, उसी प्रकार से इसमें भी परिवर्तन किया गया है। आप देख सकते हैं, उच्च यूजीसी ने उच्च शिक्षा के लिए जारी की गाइडलाइन एक सितंबर से शुरू होगा नया सेशन। मतलब जो एक जुलाई से सेशन स्टार्ट होता था, वो एक जुलाई की जगह पे एक सितंबर से स्टार्ट होगा। और देखिए, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने कहा कि ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर का एकेडमिक कैलेंडर एक सितंबर 2020 से शुरू होगा, जबकि ग्रेजुएशन में द्वितीय और तृतीय वर्ष के छात्रों के लिए एकेडमिक कैलेंडर एक अगस्त से शुरू होगा। मतलब नए एडमिशन जो होंगे फर्स्ट ईयर में जो होंगे उनका एक सितंबर से शुरू होगा, क्योंकि अभी उनके इंटर्स के रिजल्ट आएंगे, उसके बाद इंटर के, उसके बाद में उनका जो है होगा। जबकि जो सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर में पहुंच रहे हैं उनका एक अगस्त से स्टार्ट हो जाएगा। और जो है अगले साल छब्बीस से मई से 25 जून के बीच में परीक्षाएं होंगी। ये उन्होंने अपना गाइडलाइन जारी की है। एक जुलाई से 30 जुलाई तक की गर्मियों की छुट्टियां होंगी, ये यूजीसी ने अपनी फाइनल गाइडलाइन में कहा है। ठीक है, ये अपने फाइनल गाइडलाइन में यूजीसी ने कहा है। यानी दो चीज़ें निकल के आ रही हैं यहाँ पे कि जो फर्स्ट ईयर में है उसका जो स्टार्ट होगा सेशन वो एक सितंबर से स्टार्ट होगा, जबकि जो फाइनल ईयर, सेकेंड ईयर या फाइनल ईयर में पहुँच गए हैं उनका एक अगस्त से नया सेशन स्टार्ट होगा। अब ये तो निकल गया है। और आपको बताएं कि जो परीक्षाएं छूट गई थी इधर, जो छूटी थी उनके संबंध में भी यूजीसी ने गाइडलाइन जारी कर दी है, वो सारी परीक्षाएं कराई जाएंगी। और इधर मई के लास्ट से जून में वो परीक्षाएं कराए जाने का जो है प्रस्ताव रखा गया है। कि कोरोना वायरस को देश भर में लागू लॉकडाउन के बीच यूजीसी की विशेष कमेटी ने उच्च शिक्षा के लिए नया एकेडमिक कैलेंडर जारी किया। नए कैलेंडर के मुताबिक फर्स्ट ईयर के छात्रों के लिए नया एकेडमिक कैलेंडर एक सितंबर दो हज़ार बीस से शुरू होगा, जबकि दूसरे और तीसरे वर्ष के स्नातक छात्रों के लिए नया एकेडमिक कैलेंडर एक अगस्त से शुरू होगा। यूजीसी के इस रिपोर्ट के बाद देश के लाखों छात्रों में मौजूद भ्रम की स्थिति समाप्त हो गई। यानी भ्रम जो था कि कब से स्टार्ट होगा, क्या होगा, कब से एडमिशन होंगे, तो वो सारी चीज़ें क्लियर कर दी यूजीसी ने कि अब नया सेशन जो होगा वो एक सितंबर से नए स्टूडेंट्स के लिए, जबकि सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के लिए एक अगस्त से स्टार्ट हो जाएगा। ठीक, और ये दो हज़ार उन्नीस बीस के शैक्षणिक सत्र को पूरा करने के लिए दी गई सिफारिशें क्या होंगी, तो जो सेमेस्टर्स थे एक जो है एक एक दो हज़ार बीस की शुरुआत कक्षा का नीलंबर हुआ है सोलह तीन दो हज़ार बीस से, ग्रीष्म अवकाश सोलह छः दो हज़ार बीस से तीस छः दो हज़ार बीस तक का चलेगा। और इसके बाद में चौदह अगस्त तक सभी प्रक्रियाएं पूरी कर ली जाएंगी। मतलब कि चौदह अगस्त तक सारे पेपर कंप्लीट कर लिए जाएंगे, जो भी पेपर बचे हुए हैं वो चौदह अगस्त तक पेपर करा लिए जाएंगे। ठीक है, तो ये देखिए शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बीस के लिए पुराने छात्रों के लिए एक आठ दो हज़ार बीस और नए छात्रों के लिए एक नौ दो हज़ार बीस से एकेडमिक कैलेंडर शुरू हो सकता है। ठीक, तो ये जो है यूजीसी की गाइडलाइन है, उसी यूजीसी की गाइडलाइन को मैं आपको बता रहा हूँ। मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था, मैंने कहा था कि जैसे कोई नोटिस आती है हम आपको बताएंगे, तो जैसे नोटिस आई है मैंने आपको बताया। अगर इससे संबंधित और कोई नोटिस आती है तो हम आपको जल्दी से जल्दी उपलब्ध कराएंगे। इसलिए हमारे चैनल के साथ बराबर जुड़े रहें, हमारे चैनल को देखते रहें। अगर आपको पसंद आया वीडियो तो उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you.